दोस्तों, आज हम डिटेल से कवर करेंगे अशोक स्तंभ को, जो कि हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, और हाल ही में नए संसद भवन के शीर्ष पर भी अशोक स्तंभ की प्रतिमा को स्थापित किया गया है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल छोटा सा प्यारा सा टॉपिक है, डिटेल से कवर करेंगे। तो भाई स्वागत आप सभी का gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया गया 26 जनवरी 1950 को। डेट वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, नई संसद भवन के शीर्ष पर अशोक स्तंभ को स्थापित किया गया है। नई संसद भवन पर अशोक स्तंभ का उद्घाटन 11 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। देखिए, पूछ सकते हैं नई संसद भवन पर अशोक स्तंभ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, कब किया गया? 11 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। और देखिए, ये अशोक स्तंभ कांस्य से निर्मित है। इसकी लंबाई 6.5 मीटर है और चौड़ाई 3.3 मीटर से 4.3 मीटर, यानी कि लगभग लगभग 11 से 14 फीट है। इस अशोक स्तंभ का कुल वजन 16,000 किलोग्राम है, जिसमें अशोक स्तंभ का वजन 9,500 किलोग्राम है और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर जो है उसका वजन है 6500 किलोग्राम। 100 कारीगरों ने 9 महीने की मेहनत से अशोक स्तंभ को तैयार किया। अब बात करते हैं अशोक द्वारा निर्मित अशोक स्तंभ की। देखिए, अशोक स्तंभ उत्तर प्रदेश के सारनाथ में स्थित है, जिसका निर्माण सम्राट अशोक के द्वारा करवाया गया था। सारनाथ का प्राचीन नाम है ऋषिपत्तनम। एग्जाम में पूछ सकते हैं सारनाथ का अशोक स्तंभ कहाँ पर है, वहां पर सारनाथ ना देकर ऋषिपत्तनम भी दे सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना। और देखिए, महात्मा बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, जो कि धर्म चक्र परावर्तन कहलाता है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में जो भी पॉइंट हम कवर कर रहे हैं वो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और भविष्य में भी पूछे जाएंगे। और देखिए, अशोक स्तंभ में चार शेर हैं, दिखाई तीन ही देते हैं, और ये चारों शेर एक दूसरे की तरफ पीठ करके बैठे हुए हैं। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, अशोक स्तंभ है और ये चार शेर हैं, लेकिन दिखाई तीन देते हैं। अशोक स्तंभ के नीचे की तरफ देवनागरी लिपि में लिखा होता है सत्यमेव जयते। इसका मतलब होता है सत्य की हमेशा जीत होती है, और सत्यमेव जयते को मुंडकोपनिषद से लिया गया है। अशोक स्तंभ के नीचे चक्कर बना हुआ है, जिसके दाईं ओर घोड़ा और बाईं ओर सांड है। देखिए, घोड़ा गति का प्रतीक है और सांड मेहनत का प्रतीक है। अब अशोक स्तंभ का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया, तो उनके बारे में भी जान लीजिए। देखिए, सारनाथ में अशोक स्तंभ का निर्माण सम्राट अशोक के द्वारा 250 ईसा पूर्व करवाया गया था। सम्राट अशोक चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार के पुत्र थे, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य के पौत्र थे। कौन? सम्राट अशोक। और देखिए, सम्राट अशोक मौर्य वंश के तीसरे सबसे शक्तिशाली शासक थे। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ मौर्य। देखिए भाई, कोई भी वंश हो उसके संस्थापक और अंतिम शासक आपको जरूर याद होने चाहिए। नहीं है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, दोनों पर ही हम ट्रिक वीडियो बना चुके हैं। और देखिए, सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध में हुए भारी रक्तपात को देखकर, नरसंहार को देखकर जीवन में कभी भी युद्ध न लड़ने का संकल्प लिया और बौद्ध धर्म को अपनाया। अब बौद्ध धर्म को अपना लिया तो महात्मा बुद्ध के बारे में थोड़ा जान लीजिए। देखिए, महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक है। महात्मा बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज भी कहा जाता है। महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम है सिद्धार्थ। महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ लुम्बिनी। महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई कुशीनगर। महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति हुई बोध गया। महात्मा बुद्ध का प्रथम उपदेश सारनाथ में यूपी में हुआ। जितने भी पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।